है रे दोस्तो स्वागत है आपका आपके अपने यूट्यूब चैनल में मैं हूँ आपका दोस्त सेयद परवेश्टो दोस्तो आज की इस वीडियो में यहां पर हम हाफ कॉलर कुर्टी कटिंग करने वाले हैं तो इसकी जो लंबाई है वो है 40 इंच, आस्तीन यानि स्लिप्स वो है 16 इंच, आस्तीन की गोलाई है 8 इंच, शोल्डर है 14 इंच, चेश्ट है 33 इंच, कमर है 27 इंच, हिब है 34 इंच तो दोस्तो हमें इसमें 2 इंच की लूजिंग छोड़ना है थीक है 2 इंच की लूजिंग की ट्सिंग करें थीक है 2 इंच की डिख कुर्ण करें क्याओ दूझ है तो अमें 25 इंच का निशान लगने के बाद दोस्तों यहां पर जुश लमबाई है तो हम यहां पर रखेंगे और हैं दोस्तों में चारुरूर के निशान में रखा देंगे मार्जिनी में कुछ निशक्तर है और किंख नहीं पर 평ose decreased के लिए हमें यहाँ पर अपना आर्मोल रखना है वो रखना है साड़े छे इं conserve यहाँ पर आर्मोल लखेंगे उसके बाद में यहाँ पर हम 20.30 पर लगाएंगे कमर का निशान यहाँ से आर और उसके बाद में लगाएंगे 13 इंच पर तीक है तोटल जो हमारे जहां से चौक खुलेंगे वह गया 19 इंच और उसके बाद यहां पर हम निशान लगा लेंगे अब दोस्तो हमारा यहां पर जो शोल्डर है है वह है 14 इंच तो हम आधा इंच का देंगे दोंगो मार्जन तो दोस्तों यहां पर होता है 15 15 16 इंच 4 लिए flग हम और यहां पर निखो सब्सक्राइब 4 धृत्य को ₹ मचायाद में यहां पर एक निषान लगाएंगे दूसरा यहां पर इंच टो स्टों हमारे कमर पर निषान लग चुके हैं अब दोस्तों हमारा यहां पर जो दामन है यानि की पल्लू है ठीक है पल्लू को किस साथ से रखना है तो दोस्तों हमारी शींच पर currencies के confused तो हम यहां पराखेंगे हमारे रहेंके थारे में पर 105 और हमारी तोarinस करेंगे उसके बाद में यहां पर एक नशाहर लगा लेंगे इस पिल कर नोकाति यहां पर डवक में 19 इंच यानि पल्लू जो हमएरा रहेगा वो 19 इंच रहेगा उसके बाद में हम यहाँ पर लगाते हैं एक निशान स्लाई मार्जन जो मार्जन अंदर रहता है वो 2 इंच का लगाएँगे यहाँ पर अर यहाँ पर लगाएँगे 7 इंच पर तो और रहे ह UA लेते हैं और इसको बिल्कुल सीधा कर लेंगे उसके बाद में दोस्तों अब हमें यहां पर लगाना है निशान हमें आदा इंच अपने टीक को डाउन करना है तो इस तरीके से रखेंगे और रखने के बाद यहां पर हम किरास कर लेंगे और इसको भी हम निशान लगा देते हैं दोस् तो मैं इसको cutting कर लेता हूँ तो दोस्तो हमने यहाँ पर अपने सामने को पिछा दिया है back cutting करने के लिए उसके बाद जो हमारे यह निशान है fitting के उसके नीचे हम निशान लगा देंगे इस तरीके से कि हमें सिलाई करते टाइम परिशानी ना हो और इस निशानों पर सिलाई लगा लें ठीक है इस तरीके से लगा दिया उसके बाद में दोस्तों जो collar वाली कुर्टी होती है उसकी cutting किस परकार होती है वो यहाँ पर ऊपर होती है shoulder में तो हमें यहां पर क्या करना होगा जैसे हमारे फ्रेंट है इस जगह तो यहां से हमें 1.5 इंच एक्स्ट्रा अपनी बैक को cutting करना है तो हमने यहां 1.5 इंच का निशान लगाया है इसको हम सीधा कर लेते हैं हलका से करेंगे किराज 1.5 इंच का जैसे हमने यहां पर फ्रेंट में करा था उसके बाद यहां से रकोरीब एक इंच इधर जाके निशान लगा लेंगे हलका से करेंगे तिर्चा और यहां पर देरेंगे गोल आई अब दोस्तों बात करें इसकी यहां बैट की तो हो समय योThank to eye your AfD जो हम राधे दामन चा जो मार्जन हैं यहां पर कट लगाएंगे क्यूंक्स हम हम से ौक करना है चाक यहां से घुलेंगे तोzub यहां पर कट करना है जहां से अंड़ी कर ना तो यहाँ पर लगाएंगे अर्ग हमारे आस्तीन की जो लेंथ है 16Me और पौर आस्तीन टिक पान आस्तीन के एक निशानन चो फर यहां पर जोनाएंगे 1 अर्ग और यहीं कर लेते हैं सीधा करने के बाद अब दोस्तों हमने जो अपना आर्मूल हुआ कटिंग कर आया कुटती है वो कराए साड़े छे इंच ठीक है तो हमें यहां पर कटिंग करना है साथ इंच यानि आदा इंच एक्स्ट्रा उसके बाद में धाई इंच तक हम सीधा आएंगे उसक सीधा सरी के से और दोस्तों यहां पर एक इंच का या 10 इंच जो भी आप मारजन लेना चाहें वो ले सकते हैं यहां पर लगाएंगे कट यहां पर एक कट लगाएंगे उसके बाद आस तिन को करेंगे यहां पर इस तरीके से open ठीक है और यहां से जहां से हम आयते हैं जहां से हमें रौंड लियाता है धाई इंच आगए आगे तो वहां से हमें इसको किरास करना है हलका सा अंदर को और इसको भी cutting करना होगा क्यूंकि यह सामने में चड़ती है और यहां पर लगा देंगे कि कट हलका सा बहुत बारिक सा कट लगाना है तो दोस्तों यहां पर हमारी cutting हो चुगी है complete तो इसके बाद जो वीडियो अपलोड करूंगा वह करूँगा कालर चलाने की और कालर cutting करने की ठीकर आपको यहां पूरा दिखाऊ अगर आप हमारे चैनल पर पहली वारा है तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करें वीडियो अच्छी लेकर तो से लाइक और शेकर ना भूलें चलिए दोस्तों मिलते हैं आप से नेक्स्ट वीडियो में टैंस पर वाचिंग